पट्ना के जकनपूर थाना छेतर के पुराने बस स्टेंड में खड़े एक बस में देखते ही देखते आग लग गई आग लगने कारण पुरारी बस स्टेंड में खड़ी पपू ट्रेवल्स की बस दूदू कर जलने लगी इसको देखकर अस्थानी लोगों ने पपू ट्रेलर्स ओनर को कॉल किया इस मामले की जानकारी मिलते ही गटनास तल पर पहुंचे चार दमकल की गाड़ियों ने धूदू कर जलरी बस पर आग पर काबू पाया दरसल पीछे अपते ही पटना के जकनपूर थाना से महचंद फ्लॉक की दूरी पर मौझूद पूराने बस स्टेंड में खड़ी एक बस में आचानक से आग लग गई और इस खड़ी में रविवार की सुबह एक बाफिर से इस घटना के पूर्णा विरती हुई हाला के इस बार एक पूराने बस स्टेंड परिशन में खड़ी पपू ट्रिवल्स के बस में आग लग गई है फिर से रविवार को इस परिशन में खड़ी एक बस में आग लग गई कहीं न कहीं बस स्टेन के खाली होने के बाद इस बस स्टेन में कुछ असमाजिक तत्तो का जमाऊड़ा हो गया है और संभावनाई जयताई जा रही है कि इस घटना को भी पुराने बस स्टेन परिशन मे पर रहा है यहां पर कुछ उपद्रियों के द्वारा कुछ हमको ऐसा महसूस होता है क्या जा रहा है वाकि आग लगी है फायर की गाड़िया जो है वो टैम से आई है बिल्कुल आपको बुझा दी है और गाड़ी को जलने से उपर वाला पार्ट तो जल गया बट नीचे व कोई भी किसी परकार के जानमाल की नुकसान नहीं हुई है दस जो बस खड़ी है उसमें आगे का पहिया भी नहीं है साइद वो पत्थर पर खड़ी है साइद गाड़ी जो भी है बट चालू अवस्था में नहीं लग रहा फिला लगी है मैं फायर स्टेशन ओफीसर पटना यह फूटेगा आगे फूटेगा आगे फूटेगा क्या नहीं है क्या क्या रुटेगा है क्या है क्या क्या थूटेगा है लुटेगा है